दोस्तों, कंप्यूटर में हमारे पास काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन या डेटा होता है जिसको हम अलग-अलग तरीके से यूज करते हैं और कई बार हमारे पास HANDWRITTEN NOTES होते हैं, यानी हाथ से लिखे हुए नोट्स होते हैं। इस तरीके से आप फोटो देख रहे हैं जो इंग्लिश में भी हो सकते हैं, हिंदी में भी हो सकते हैं। तो इनको हमें कन्वर्ट करना होता है, यानी इनको टाइप करके हमें सॉफ्ट कॉपी बनानी होती है, उनकी पीडीएफ बनानी होती है ताकि उसको अच्छे प्लेटफॉर्म पर शेयर कर सके। तो इस तरीके से नॉर्मल कैंडिडेट क्या करता है, इतने HANDWRITTEN NOTES को टाइप करने के लिए काफ़ी सारा टाइम चाहिए होता है और नॉर्मल कैंडिडेट्स क्या करते हैं, नोट्स ओपन करेंगे और उसको ओपन करने के बाद एम एस वर्ड या पेज मेकर किसी भी सॉफ्टवेयर में इसकी सॉफ्ट कॉपी बनाएंगे तो एक एक नोट्स को देखेंगे, टाइप करेंगे, जिसमें हमारा काफ़ी टाइम कंज्यूम होता है। लेकिन आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो आपका कभी भी टाइम वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि ऐसी स्मार्ट ट्रिक यहाँ पे बताई जाती है। तो सबसे पहले HANDWRITTEN को बताने के लिए गूगल पे जाना और इस डॉट्स पे क्लिक करके गूगल ड्राइव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, तो आपके जीमेल का गूगल ड्राइव ओपन हो जाता है। और यहाँ पे क्या करना, आपको सबसे पहले न्यू ऑप्शन पे जाना और न्यू पे जाके जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको फाइल अपलोड का ऑप्शन दिखेगा। वहाँ पे आप अपनी image जेपीजी फॉर्मेट में हो चाहे पीडीएफ में हो, जो भी आपने HANDWRITTEN NOTES की फ़ाइल बना रखी है, कोई से भी फॉर्मेट हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करके ओपन करेंगे तो वो image या पीडीएफ आपकी गूगल ड्राइव पे अपलोड हो जाएगी। इसको हम एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। देखो जो हमने अपलोड की थी ये इंग्लिश वाली image यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। तो सिंपली इसको टाइप करने के लिए क्या करना, इस फाइल को सेलेक्ट करना, राइट क्लिक करना और राइट क्लिक करते फर्स्ट ऑप्शन आएगा ओपन विथ। यहाँ पे आपको इसको गूगल डॉक्स पे क्लिक कर देना, तो ये image जो है गूगल डॉक्स यानी वर्ड के फॉर्मेट में आपको कन्वर्ट करके डिस्प्ले हो जाएगी इस तरीके से। तो फर्स्ट पेज के अंदर इसका आपको image दिखेगा जो हमने अपलोड की थी एज इट इज, और इसके जस्ट नीचे आप क्लिक करेंगे, यानी जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे जो ऊपर image थी उसका सारा टेक्स्ट कन्वर्ट होके आ चुका है, यानी इसको हमें टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। चाहे तो आप इसको यहाँ से सेलेक्ट करके कॉपी कर सकते हैं और किसी भी नई वर्ड फाइल में ले जाके इसको पेस्ट कर सकते हैं, वहाँ से इसको पीडीएफ बना सकते हैं, किसी को शेयर कर सकते हैं या एडिट करके कोई भी इंफॉर्मेशन इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और आप डायरेक्ट यहाँ से फाइल में जाके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं वर्ड फाइल के फॉर्मेट में, तो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। इसको ओपन करके आप देखेंगे तो आपका पूरा matter as it is type होकर रेडी मिलेगा। इसको आप सेलेक्ट करके इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट का, क्योंकि जो हैंड राइटिंग पेज था उसके अंदर मल्टी कलर से लिखा हुआ था, तो एक साथ सेलेक्ट करके हमने ब्लैक सेलेक्ट कर लिया। अब इसमें चाहे आप वाटर मार्क लगाओ, फॉन्ट स्टाइल चेंज करो, कुछ भी एडिटिंग करके आप इसको यूज कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपके पास हिंदी के नोट्स लिखे हुए हैं तो सेम वही तरीका है, न्यू पे जाना, फाइल अपलोड करनी है और हिंदी वाले पेज या पीडीएफ फाइल या जेपीजी फॉर्मेट का फाइल है उसको सेलेक्ट करके ओपन कर देना और ओपन करके जैसे ही आप अपलोड पे क्लिक करेंगे तो अपलोड करने के बाद आपकी फ़ाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और ओपन होने के बाद जैसे ही आप एक बार रिफ़्रेश करेंगे तो आपकी फ़ाइल यहाँ पे दिख जाएगी। जैसे ये हिंदी का पेज आ गया और सेम उसी तरीके से राइट क्लिक करके ओपन विथ पे जाएंगे और वहाँ पे गूगल डॉक्स पे क्लिक करेंगे। जैसे गूगल डॉक्स पे क्लिक करेंगे आपकी फ़ाइल की जो है वर्ड फाइल जनरेट हो जाएगी और उसके अंदर जो हिंदी का मैटर था वो टाइप होके आपको मिलेगा। यानी फर्स्ट पेज में आपकी जो image थी एज इट इज़ दिखाई दे रही है, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो image के नीचे जो सेम लिखा हुआ मैटर है उसका टाइपिंग मैटर मिल जाएगा। यानी हिंदी में देखो ये पूरा लिखा हुआ आ गया एज इट इज़ आपका। यानी अगर आपकी हैंडराइटिंग में कोई करेक्शन नहीं है, सही सुंदर साफ शब्दों में लिखी हुई है, तो साफ साफ आपका एज इट इज़ मैटर यहाँ पे कन्वर्ट होके आ जाएगा, जिसको आप कॉपी कर सकते हो या डाउनलोड कर सकते हो। तो इससे बड़े बड़े जो डेटा हैंड रिटन में लिखे हुए है उसको आप फटाफट यहाँ पे सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट कर किसी भी रूप में यूज कर सकते हो। अच्छे प्लेटफॉर्म पे आप इसको शेयर कर सकते हो और स्मार्ट तरीके से अपना टाइम बचा सकते हो, जिससे कि आप और भी काम अपना टाइमली कंप्लीट कर पाओ। तो ये एक स्मार्ट तरीका है किसी भी लिखे हुए डेटा को सॉफ्ट कॉपी या digital text के अंदर कन्वर्ट करने का। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो में कमेंट ज़रूर करें। साथ ही ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसी ही जेन्युइन और हेल्पफुल वीडियोज़ आपको यहाँ पे मिलती रहती है। जय हिंद, वंदे मातरम।